हरियाली तीज सावन महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाया जाता है। यह एक महत्वपूर्ण त्यौहार है। यह मुख्य रूप से महिलाओं का त्यौहार है और इसे सुहागन महिलाएँ अपने पति की लंबी उम्र और सुख समृद्धि के लिए मनाती है। इस त्यौहार के पीछे कई पौराणिक कथाएँ जुड़ी हुई है। शिव पुराण के अनुसार भगवान शिव माता पार्वती से कहते हैं कि हे पार्वती, बहुत समय पहले तुमने हिमालय पर मुझे पति रूप में पाने के लिए घोर तप किया था। इस दौरान तुमने अन्न जल त्याग कर सूखे पत्ते चबाकर दिन व्यतीत किए थे। किसी भी मौसम की परवाह किए बिना तुमने निरंतर तप किया। तुम्हारी इसी स्थिति को देखकर तुम्हारे पिता बहुत दुखी हो गए थे। ऐसी स्थिति में नारद जी तुम्हारे घर पधारे। जब तुम्हारे पिता ने नारद जी से उनका आगमन का कारण पूछा तो नारद जी बोले, हे गिरिराज, मैं भगवान विष्णु के भेजने पर यहाँ आया हूँ। आपकी कन्या की घोर तपस्या से प्रसन्न होकर वह उससे विवाह करना चाहते हैं। नारद जी की बात सुनकर पर्वतराज जी अति प्रसन्न हुए और बोले, हे नारद जी, यदि स्वयं भगवान विष्णु मेरी कन्या से विवाह करना चाहते हैं तो इससे बड़ी कोई बात ही नहीं हो सकती। मैं इस विवाह के लिए तैयार हूँ। फिर शिवजी पार्वती जी से कहते कि तुम्हारे पिता की स्वीकृति पाकर नारद जी विष्णु जी के पास गए और यह शुभ समाचार उन्हें सुनाया। लेकिन जब तुम्हें इस विवाह के बारे में पता चला तो तुम बहुत दुखी हो गई, क्योंकि तुमने मुझे अपने मन ही मन पति मान चुकी थी। तुमने अपनी व्याकुल मन की बात अपनी सखी को बताई। तब तुम्हारी सहेली ने एक सुझाव दिया कि मैं तुम्हें एक घनघोर वन में ले जाकर छुपा दूँगी और वहाँ रहकर तुम शिवजी को प्राप्त करने के लिए साधना कर सकती हो। और तुमने वैसे ही किया। इसके बाद तुम्हारे पिता तुम्हें घर पे ना पाकर बड़े चिंतित हुए और दुखी हुए। वह सोचने लगे कि यदि विष्णु जी बारात लेकर आ गए और तुम घर पर ना मिली तो क्या होगा। उन्होंने तुम्हारी खोज में धरती पाताल एक करवा दिया, लेकिन तुम फिर भी ना मिली। तुम वन में एक गुफा के भीतर मेरी आराधना में लीन थी। श्रावण मास की तृतीया को तुमने रेत से एक शिवलिंग का निर्माण कर मेरी आराधना की, जिससे प्रसन्न होकर मैंने तुम्हारी मनोकामना पूर्ण की। इसके बाद तुमने अपने पिताजी से कहा, हे पिताजी, मैंने अपने जीवन का लंबा समय भगवान शिव की तपस्या में बिताया है और भगवान शिव ने मेरी तपस्या से प्रसन्न होकर मुझे स्वीकार भी कर लिया है। अब मैं आपके साथ एक ही शर्त पर चलूँगी कि आप मेरा विवाह भगवान शिव के साथ ही करेंगे। पर्वतराज ने तुम्हारी इच्छा स्वीकार कर ली और तुम्हें घर वापस ले आए। कुछ समय बाद उन्होंने पूरे विधि विधान से हमारा विवाह किया। भगवान शिव पार्वती जी से आगे कहते हैं कि हे पार्वती, तृतीया को तुमने मेरी आराधना करके जो व्रत किया था उसी के परिणाम स्वरूप हम दोनों का विवाह संभव हो सका। इस व्रत का महत्व यह है कि इस व्रत को पूर्ण निष्ठा से करने वाली स्त्री को मैं मनोवांछित फल देता हूँ। भगवान शिव ने पार्वती जी से कहा कि इस व्रत को जो भी स्त्री पूर्ण श्रद्धा से करेगी उसे तुम्हारी तरह अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होगी।